हेलो फ्रेंड्स, आज हम nemraj sunda book free lecture series start कर रहे हैं। इस लेक्चर सीरीज में हम पूरी nemraj sunda book को टॉपिक वाइज कवर करेंगे। अगर आप पूरी nemraj sunda book पढ़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं हमारा first topic evolution and history. इसमें हम बात करेंगे origin of agriculture and related terms. Agriculture से रिलेटेड टर्म्स हम देखेंगे कि वो कौन सी लैंग्वेज से लिए गए हैं, उनका मीनिंग क्या होता है। एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर एक लैटिन लैंग्वेज से लिया हुआ वर्ड है। ये एगर और कल्चरा से मिलकर बना है। Ager meaning soil and cultura meaning होता है कल्टीवेशन। सॉइल का कल्टीवेशन क्या कहलाता है? Agriculture. Agronomy, agronomy Greek word है। ये एग्रोस और नोमस से बना है। एग्रोस का मीनिंग होता है फील्ड एंड नोमस का मीनिंग होता है मैनेज। फील्ड को मैनेज करना क्या कहलाता है? agronomy. अब इसमें हम एक ट्रिक देखते हैं कि जितने भी कल्चर वाले वर्ड हैं वो सभी लैटिन वर्ड है और जितने भी नोमी और लॉजी वाले वर्ड हैं वो सभी ग्रीक वर्ड हैं। इसमें एक एक्सेप्शन है पोमोलॉजी। पोमोलॉजी लैटिन और ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है। Horticulture, Latin word hortus meaning garden and culture meaning होता है कल्चर और ग्रोइंग। हॉर्टी गार्डन का ग्रोइंग क्या कहलाता है? Horticulture. Horticulture के बहुत सारी ब्रांच है जैसे पोमोलॉजी, ओलेरीकल्चर, फ्लोरिकल्चर, सभी किसके अंदर आते हैं? Horticulture. पोमोलॉजी, पोमोलॉजी एक लैटिन और ग्रीक वर्ड है। Combination of Latin word poma और meaning fruit and Greek word logos meaning होता है डिस्कोर्स। फ्रूट की खेती क्या कहलाती है? पोमोलॉजी। ओलेरीकल्चर एक लैटिन वर्ड ओलेरिस और इंग्लिश वर्ड कल्चर से मिलकर बना है। ओलेरिस मीनिंग होता है pot herb and culture meaning होता है कल्टीवेशन। जो क-, पोट हर्ब है उनका कल्टीवेशन क्या कहलाता है? ओलेरीकल्चर। सब्जियों का कल्टीवेशन करना ओलेरीकल्चर कहलाता है। Floriculture, Latin word floris meaning flower, concern with cultivation of flowering and ornamental plant. फूलों की खेती करना, ऑर्नामेंटल प्लांट की खेती करना क्या कहलाता है? फ्लोरिकल्चर। एक्सटेंशन, एक्सटेंशन एक लैटिन वर्ड है। ये एक्स और टेंशियो से मिलकर बना है। Ex meaning out and tensio meaning होता है स्ट्रेचिंग, मतलब आउट स्ट्रेचिंग। किसी भी इंफॉर्मेशन को फैलाना क्या कहलाता है? एक्सटेंशन। एक्सटेंशन मतलब क्या कि जो भी नई नई टेक्निक्स है जो यूनिवर्सिटी केवीके वगैरह डा-, द्वारा डेवलप की जाती है उनको किसानों तक फैलाना क्या कहलाता है? एक्सटेंशन। सोइल एक लैटिन वर्ड सोलम से बना है। सोलम का मीनिंग होता है ग्राउंड और फ्लोर ऑफ अर्थ क्रस्ट, यानी जो अर्थ की सबसे ऊपर वाली क-, परत होती है उसको क्या बोलते हैं? सोइल। मानसून एक अरेबिक वर्ड मौसम से बना है जिसका मीनिंग होता है सीजन। बायोडायनेमिक्स, बायोडायनेमिक्स एक ग्रीक वर्ड बायोस मीनिंग होता है लाइफ एंड डायनेमिक्स मीनिंग होता है energy. Truck gardening, truck gardening एक फ्रेंच वर्ड टोरकर से बना है। टोरकर का मीनिंग होता है टू बार्टर और एक्सचेंज ऑफ गुड। गुड्स का एक्सचेंज मतलब गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना क्या कहलाता है? Truck gardening. Nematode, nematode एक ग्रीक वर्ड है। Nema meaning thread and toid meaning होता है फॉर्म।
जो धागे नुमा जीव होते हैं उनको क्या बोलते हैं? नेमाटोड। पेडोलॉजी ग्रीक वर्ड पेडोन से बना है। पेडोन का मीनिंग होता है सोइल और अर्थ। मार्केट, मार्केट एक लैटिन वर्ड मार्केटस से बना है। मार्केटस का मीनिंग क्या है? Place of trade, traffic और मार्केंडाइज। वह स्थान जहाँ पर हम व्यापार करते हैं उसको क्या बोलते हैं? मार्केट। इवोल्यूशन, इवोल्यूशन एक लैटिन वर्ड है। इवोल्यूशन मीनिंग होता है अनरोलिंग और रोलिंग आउट। एंजाइम, एंजाइम एक ग्रीक वर्ड है, ये एन और जाइम से मिलकर बना है। En meaning in, enzyme meaning होता है फर्मेंट या लिविंग। क्रेडिट, क्रेडिट एक लैटिन वर्ड है, ये क्रेडो से मिला है। क्रेडो का मीनिंग होता है I trust you. Society, society एक Latin word societas which was derived from noun socius meaning comrade या फ्रेंडली। वल्गराइजेशन एक फ्रेंच वर्ड है, वल्गराइज मीनिंग होता है पॉपुलराइज। नेक्स्ट है सेल। सेल एक लैटिन वर्ड सेला से मिलकर बना है। सेला का मीनिंग क्या होता है? A small group acting as a unit within a large organisation. इस मतलब सेल क्या है? सबसे छोटा ग्रुप होता है। In vivo and in vitro ये दोनों लैटिन वर्ड है। इन विवो का मीनिंग होता है within the living and in vitro का मीनिंग होता है विद इन द ग्लास। मतलब इन विवो क्या होता है? ये फील्ड से रिलेटेड होता है। फील्ड में हम जैसे कोई कटिंग वगैरह हमने लिए, उसको हमने ग्रो किया है तो वो क्या कहलाएगा? In vivo. और इन विट्रो ये लेबोरेटरी से रिलेटेड रहता है। जैसे हमने कोई टिश्यू वगैरह लिया है, उसे हमने प्लांट डेवलप किया है लेबोरेटरी के अंदर, तो वो कहलाता है इन विट्रो। प्लास्टिड, प्लास्टिड एक ग्रीक वर्ड है, ये प्लास्टिकास से बना है। प्लास्टिकास का मीनिंग होता है फॉर्म्ड और मोल्डेड। इकोलॉजी, इकोलॉजी एक ग्रीक वर्ड ओइकस और लोगस से मिलकर बना है। ओइकस का मीनिंग होता है हाउस या ड्वेलिंग प्लेस एंड लोगस का मीनिंग होता है study. Entomology, entomology Greek word entomo और लोगस से मीनिंग बनकर बना है। एंटोमो का मीनिंग होता है इंसेक्ट, मीन्स कट इनटू, मतलब जो, अ, पार्ट, अ, पार्ट में डिवाइड होता है, जैसे, अ, हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन में डिवाइड होता है इंसेक्ट, और लोगस मीनिंग होता है discourse. Arthropoda, Greek word arthros meaning segmented and podos meaning leg. ये ग्रीक लैंग्वेज से लिया हुआ वर्ड है। इसमें आर्थोस का मीनिंग सेगमेंट होता है और पोडस का मीनिंग होता है लेग, मतलब जिसके लेग क्या होते हैं? सेगमेंट में होते हैं, वो क्या कहलाते हैं? Arthropoda. Phytopathology, phytopathology Greek word है, ये तीन वर्ड से मिलकर बना है, फाइटोन, पेथोस और लोगस। फाइटोस का मीनिंग होता है प्लांट, पेथोस का मीनिंग होता है एलिमेंट्स एंड लोगस का मीनिंग होता है नॉलेज। फंजीसाइड, फंजीसाइड एक लैटिन वर्ड है, fungus, fungus meaning fungus and sido meaning होता है टू किल। तो जो फंगस को किल करता है वो क्या कहलाता है? Fungicide. Meteorology, Greek word metros meaning होता है above the earth surface and logy meaning indicating science. Meteorology Greek word है, इसमें क्या होता है? मेट्रोलॉजी में हम क्या अध्ययन करते हैं? क्लाइमेट से रिलेटेड जितनी भी घटना होती है कि मौसम कब आएगी, रेन कब होगी, टेम्परेचर क्या रहेगा, ह्यूमिडिटी कितनी है एटमॉस्फेयर में, वो सभी की स्टडी किसके अंदर की जाती है? मेट्रोलॉजी के अंदर। हिस्टोरिकल मूवमेंट ऑफ एग्रीकल्चर, हम एग्रीकल्चर को हिस्टोरिकल मूवमेंट देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे एंशिएंट हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट।
Earliest primate progenies develop in tree 70 million year ago. Evolution of monkey और एपे, मंकी और एपेस का इवोल्यूशन कब हुआ था? 40 मिलियन साल पहले। First true man Homo erectus emerge in Indonesia and Africa. जो फर्स्ट ट्रू मैन था होमो इरेक्टस वो इमर्ज हुआ था इंडोनेशिया और अफ्रीका में 1.5 million year ago. Homo erectus migrated through old world tropics. वह ओल्ड वर्ल्ड ट्रॉपिक्स में माइग्रेट कब हुआ था ये? 1 मिलियन साल पहले। Homo erectus populated temperate region, temperate region में कब पॉपुलेट हुआ? 0.8 मिलियन साल पहले। Homo erectus pekinensis learn use and control of fire, fire को कंट्रोल करना कब सीख लिया था? 0.5 million year ago. Man made shelters out of tree branches 0.4 million साल पहले। 32,000 पहले Cro Magnon man Homo sapiens emerge in Indonesia. जो होमोसेपियंस है वो यूरोप में इमर्ज हुआ था 32,000 साल पहले। Domestication of dog for hunting in Iran Israel. 10,000 BC पहले जो डॉग है उसको शिकार के पर्पज से ईरान और इसराइल में सबसे पहले डोमेस्टिकेट किया गया था। डोमेस्टिकेशन ऑफ सीप, सीप का डोमेस्टिकेशन 8700 बीसी में स्टार्ट हुआ था। एग्रीकल्चर में जो सबसे पहले जिस, अ, पशु को पाला गया था वो क्या था? Sheep. Domestication of goat, goat का डोमेस्टिकेशन स्टार्ट हुआ था 7700 बीसी में। Cultivation of crop wheat and barley, सबसे पहले व्हीट और बार्ले का कल्टीवेशन स्टार्ट हुआ था 7500 बीसी में। 6000 BC domestication of cattle and pig, cattle और पिग का डोमेस्टिकेशन स्टार्ट हुआ था 6000 बीसी साल पहले। कल्टीवेशन ऑफ मेज, मेज का कल्टीवेशन हुआ था 4400 बीसी में। राइस का हुआ था 4000 बीसी में। पोटैटो का कल्टीवेशन स्टार्ट हुआ था 3500 बीसी में। व्हील वाज इन्वेंटेड, जो पहिए है उसका आविष्कार 3400 बीसी में हुआ था। Bronze was use to make tools, जो ब्रॉन्ज है उसका टूल्स बनाने के लिए यूज स्टार्ट हुआ था 3000 बीसी में। प्लाउ वाज इन्वेंटेड, जो प्लाउ है उसका आविष्कार कब हुआ था? 2900 बीसी में। और इसी टाइम पे इरिगेटेड फार्मिंग भी स्टार्ट हुई थी, मतलब जो फार्म है जो खेती करते हैं वहाँ पे इरिगेशन देना स्टार्ट कर हो गया था। Domestication of silk moth in China, silk moth का सबसे पहले डोमेस्टिकेशन चाइना में स्टार्ट हुआ था 2700 बीसी में। कल्टीवेशन ऑफ चिकपी, पियर, सरसों एंड कॉटन, इन सब की कल्टीवेशन कब स्टार्ट हुआ था? 2300 बीसी में। फाउल, बफेलो, एलिफेंट का डोमेस्टिकेशन स्टार्ट हुआ था 2200 बीसी में। Cultivation of finger millet, ragi, ragi का कल्टीवेशन स्टार्ट हुआ था 1800 बीसी में। सोरघम का कल्टीवेशन 1725 बीसी में। सुगरकेन का कल्टीवेशन स्टार्ट हुआ था 1500 बीसी में। और इरी-, इसी टाइम पे जो इरिगेशन है वो वेल्स के द्वारा, मतलब कुओं के द्वारा इरिगेशन देना स्टार्ट हुआ था 1500 बीसी में। Use of iron in Middle East 1400 BC में। एक हज़ार छह, एक हज़ार से छह सौ बीसी के टाइम पे age of iron, iron ploughshare और एक्स इन्वेंटेड हो गए थे। इसी के टाइम पे पंजाब, उत्तर प्रदेश और बिहार में क्रॉप का कल्टीवेशन स्टार्ट हो चुका था।
543 से 491 बीसी में reference to farming operation in Cullavagga and Mahavagga and Buddhist literature in Pali. 760 से 800 AD Persian wheel used Agartha India. 900 से 1000 AD construction of aqueducts and tanks, Krishi Parashara and Virupaksha manuals on agriculture and botany written. A textbook on agriculture was prepared by Kashyap by the name Krishi Sukti. Fifteen century AD में sweet orange, sour orange, wild brinjal और प्रोमोग्रेनेट का कल्टीवेशन स्टार्ट हो चुका था। सिक्सटीन सेंचुरी एडी में हम देखेंगे तो इस टाइम पे क्या है, जो पोर्टुगीज है पुर्तगाली, उनके द्वारा कुछ जो क्रॉप है उनको इंट्रोड्यूस किया गया था। वो कौन कौन सी क्रॉप है हम देखते हैं। Potato, sweet potato, arrowroot, cassava, tomato, chilli, pumpkin, papaya, pineapple, guava, custard apple, groundnut, cashew nut, tobacco, American cotton और रबर। 1550 एडी में Portuguese introduce grafting technique in horticulture. जो पुर्तगाली है उन्होंने horticulture में ग्राफ्टिंग टेक्निक को इंट्रोड्यूस किया था 1550 एडी में। सत्रह सौ पंचानवे एडी में Flora India publish Lieutenant William Fraser started study from at Pusa to breed horses. 1820 AD में जो जी एल ब्लाने हैं उन्होंने वेस्टर्न जमुना कैनाल को कंस्ट्रक्टेड करवाया था। नेक्स्ट हम बात करते हैं 1824 AD journal of agriculture and horticulture were publish. जो जर्नल है एग्रीकल्चर horticulture को पब्लिश हुई थी अठारह सौ चौबीस एडी में। Occurrence of Irish famine due to late blight of potato. जो आयरिश फेमाइन है वो 1845 एडी में आया था। ये पोटैटो की एक डिसीज है लेट ब्लाइट, उसकी वजह से आयरलैंड में अकाल पड़ा था। Famine in Bengal and Orissa, Bengal और उड़ीसा में फेमाइन आया था अठारह सौ पैंसठ एडी में। ये बहुत ही भयंकर फेमाइन था। इस टाइम पे 15 लाख लोगों की डेथ हो चुकी थी। ऑक्यूरेंस ऑफ सीवियर फेमाइन 1868 से 69 एडी। अब हम बात करेंगे historical event of modern agriculture. 1871 joint department of revenue, agriculture and commerce was established. 1871 में रेवेन्यू के लिए एग्रीकल्चर कॉमर्स का जॉइंट डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश हुआ था। Occurrence of severe famine in Bihar, Bihar में बहुत सारे फेमाइन आए थे 1874 में। Indian meteorological department was established at Pune Maharashtra. जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी है, जो भी पुणे महाराष्ट्र में है, वो इस्टेब्लिश कब हुआ था 1875 में। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो भी हमारी मेट्रोलॉजिकल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन से वो हमें कहाँ से मिलती है? आईएमडी से। Famine in Madras and Bombay presidency, Madras और बॉम्बे प्रेसिडेंसी फेमाइन आया था 1876 में। पंजाब और सेंट्रल प्रोविंस में आया था 1877 में। इस टाइम जब फेमाइन आया था पंजाब में, वहाँ पे 10 लाख लोगों की डेथ हो चुकी थी। इसी अगर लगातार जैसे 1876, 1877 और इधर 1874 में भी फेमाइन आया था, इन सबको ध्यान में रखते हुए 1880 में एक फेमाइन कमीशन बनाया गया, जो ये बताता कि ये किस लिए बनाया गया था कि ताकि जो भी फेमाइन से जो भी लॉस हो रहा है उसको कैसे रोका जा सके, फेमाइन को आने से कैसे रोका जा सके, लोगों की कैसे हेल्प की जा सके, उसके लिए फेमाइन कमीशन बनाया गया था। Veterinary college establish at Lahore, जो वेटनरी कॉलेज है वो इस्टेब्लिश किया गया था लाहौर में अठारह में। अब कहाँ पर है? पाकिस्तान में। Doctor J Vokes report on improvement of Indian agriculture 1891। Severe famine Chhapaniya काल 1890 से 1900, इसको छपनिया काल कहा जाता है। इस टाइम में बहुत सारे फेमाइन आए थे। Establishment forest research institute F R I at Dehradun, जो फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? देहरादून में। ये इस्टेब्लिश हुआ था 1906 में। 1901 से 1905 इन पाँच साल के टाइम पे बहुत सारे कॉलेज में छः कॉलेज इस्टेब्लिश किए गए थे अलग अलग जगह पर, पुणे, कानपुर, सबौर, नागपुर, लायलपुर एंड कोयम्बटूर में। Appointed first irrigation commission, first irrigation commission कब आया था? 1901 में। फर्स्ट उसी टाइम पे फर्स्ट एंटोमोलॉजिस्ट भी बने थे, नियोलैंडे नी Savelli was appointed. Modern village rural reconstruction scheme was launch by Daniel Hamilton. 1903 में डेनियल हैमिल्टन के द्वारा मॉडर्न विलेज स्कीम को लॉन्च किया गया था। H M Lefroy was appointed as second entomology. H M Lefroy को सेकेंड एंटोमोलॉजिस्ट कब बना दिया गया था? 1903 में। Establishment the imperial now Indian agriculture research institute I A R I at Pusa Bihar. जो आई ए आर आई है उसको, अ, 1905 में इस्टेब्लिश कहाँ किया गया था? पूसा बिहार में। तब इसका नाम क्या था? इंपीरियल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट। आज़ादी के बाद इसका नाम चेंज करके इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट कर दिया गया। इसमें एक सेवियर अर्थ के गया था और 1934 के टाइम पे तो यहाँ पे जो बिल्डिंग बनी हुई थी पूसा बिहार में पूरी तरह से डैमेज हो गई थी, तो इसको 1936 में न्यू दिल्ली में शिफ्ट कर दिया गया था। Constitutional reforms made agriculture as a state subject. उन्नीस सौ उनतीस में जो एग्रीकल्चर है उसको एक स्टेट सब्जेक्ट बना दिया गया था। Gurgaon project, Gurgaon project F L Bryne के द्वारा 1920 में स्टार्ट किया गया था। इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने का मेन उद्देश्य क्या था कि लोगों को प्रैक्टिकल नॉलेज देना, उनका जो कृषि क्षेत्र है उसमें सुधार करना, लोगों के स्वास्थ्य में सुधार करना, लोगों का कल्याण करना, इसका मेन उद्देश्य थे। श्री निकेतन प्रोजेक्ट रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा 1921 में स्टार्ट किया गया था। इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य क्या था कि जो लोग हैं उनको नई नई तकनीक सिखाना, गाँव में कुटीर उद्योग स्थापित करना जाके ताकि लोगों को रोजगार मिल सके, ये उसके उद्देश्य थे। मार्तंडम प्रोजेक्ट स्पेंसर हेज के द्वारा 1921 में स्टार्ट किया गया था। ये प्रोजेक्ट मार्थेंडम में स्टार्ट किया गया था। स्पेंसर हेज ने देखा कि वहाँ के लोग जो थे बहुत ही पिछड़े हुए, वो केवल सिर्फ ना जो चावल है और नारियल है उसकी खेती करते हैं, तो उनको नई नई क्रॉप जो उनकी खेती के बारे में बताना, उनका आध्यात्मिक विकास, शारीरिक, सामाजिक, आध्यात्मिक, मानसिक विकास करना, ये इसका उद्देश्य था मार्तंडम प्रोजेक्ट का। सेवाग्राम प्रोजेक्ट ये 1921 में महात्मा गांधी के द्वारा स्टार्ट किया गया था। सेवाग्राम प्रोजेक्ट में खादी के कपड़ों के उपयोग को बढ़ावा दिया गया, स्वास्थ्य कार्यक्रम चलाए गए, स्वच्छता कार्यक्रम चलाए गए, पिछड़े वर्गों का उत्थान किया गया, महिलाओं के उत्थान को भी जोर दिया गया। Constitute Indian Central Cotton Committee. Indian Central Cotton Committee कब बनी थी? 1921 में।
Appointed of Royal Commission on Agriculture headed by Lord Linlithgow. Royal Commission on Agriculture कब बना था? 1926 में। इसको इसको हेड किसने किया था? लॉर्ड लिनलिथगो ने। दो साल बाद 1920 में रॉयल कमीशन ऑफ एग्रीकल्चर ने अपनी रिपोर्ट सबमिट की थी। इसी के आधार पर उन्नीस सौ उनतीस में Imperial Council of Agriculture Research ICAR New Delhi को इस्टेब्लिश किया गया था। इंडियन सेंट्रल लेक कमेटी बनी थी 1931 में, जूट कमेटी बनी थी 1936 में। Monthly magazine Indian Farming was started by Imperial Council of Agriculture Research New Delhi. Indian Farming जो है एक मंथली मैगजीन है, ये आईसीआर के द्वारा पब्लिश की गई थी 1940 में सबसे पहले। Department of Food was created 1942। Grow More Food campaign, ये कंपेन चलाया गया था 1942 में। इसका उद्देश्य ज़्यादा से ज़्यादा फूड को फूड प्रोड्यूस करना, लेकिन ये फेल हो गया था। इसको वापस स्टार्ट कब किया गया था? 1947 में। 1943 occurrence of Great Bengal famine caused by Helminthosporium oryzae. जो ग्रेट बंगाल फेमाइन है वो 1943 के टाइम पे आया था। ये राइस की एक डिसीज है, बहुत ही खतरनाक डिसीज थी, हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी की वजह से होती है। इसकी वजह से बंगाल में फेमाइन आ गया था। इंडियन सेंट्रल सुगरकेन कमेटी बनी थी 1944, इंडियन सेंट्रल कोकोनट कमेटी बनी थी 1945 में और 1945 में ही इंडियन सेंट्रल टोबैको कमेटी बनी थी। Indian Village Service establish by A T Mosser New York and B N Gupta. 1945 में ए टी मोसर और बी एन गुप्ता के द्वारा इंडियन विलेज सर्विस बनी थी। Directorate of Plant Protection Quarantine and Storage Faridabad Haryana. Central Rice Research Institute C R R I Cuttack Orissa. 1946-47 के टाइम पे Firka development at Madras state started by T Prakasam and D Tharkad. जो फिरका डेवलपमेंट है वो इंडिपेंडेंस के पहले का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। ये क्या किया गया था कि ये टी प्रकाशन और डी थारकड़ के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इसका मेन उद्देश्य क्या था कि कुटीर उद्योग का विकास करना, जो ग्रामीण में जो जल आपूर्ति है उसके विकास के लिए अल्पकालीन योजनाएं चलाना, कृषि सिंचाई पशुपालन सुधार के लिए आ, लोगों को आत्मनिर्भर बनाना, दीर्घकालिक योजनाएं बनाना। Indian Central Oilseed Committee GATT General Agreement on Tariffs and Trade ये कब बना था? जनवरी 1948 में और उन्नीस सौ पंचानवे में गेट को डब्ल्यूटीओ में बदल दिए गए, World Trade Organization. Etawah pilot project by Albert Mayer, जो इटावा पायलट प्रोजेक्ट वो अल्बर्ट मेयर के द्वारा स्टार्ट किया गया था 1948 में। इटावा पायलट प्रोजेक्ट जो था इसको पायलट इसलिए कहा गया कि जो भी हमारा कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जो उन्नीस सौ बावन में आया था उसकी जो थीम है वो यहीं से रखा गई थी, वो मतलब उसका पूरा आइडिया हमें इटावा पायलट प्रोजेक्ट से ही मिल गया था, इसलिए इसे पायलट नाम दिया गया। अरेकानट कमेटी बनी थी 1949 में। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को community development programme was launched. जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को स्टार्ट किया गया था। इस योजना का उद्देश्य क्या था कि ग्रामीण लोगों का समग्र विकास करना, उन्हें जो उनकी शिक्षा से रिलेटेड, सिंचाई, सहकारिता, सार्वजनिक शिक्षा, उद्योग आदि को शामिल करके उनसे रिलेटेड इसमें विकास करना।
इसमें क्या था कि started national extension service, national extension service start हुई दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन। नेशनल एक्सटेंशन सर्विस भी क्या थी, इसका मेन पर्पस क्या था कि जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम है उसको बड़े एरिया तक पहुंचाना, पहुंचाना, ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना, यही नेशनल एक्सटेंशन सर्विस थी। Project for intensification for regional research on cotton, oil seed, millet 1956। All India coordinate maize improvement project 1957, जो ए आई सी आर पी सबसे पहले मेज के लिए स्टार्ट हुआ था कब, 1957 में। Status of deemed university accorded to I A R I under U G C act 1956-1958 में। स्पाइसेस एंड कैशूनट कमेटी बनी थी 1958 में। NAFED, national agriculture cooperative marketing federation, ये कब बना था, अक्टूबर 1958 में। Panchayati Raj democratic decentralisation three tier system on the recommendation of Balwant Rai Mehta, inaugurated by Jawaharlal Nehru on 2nd October 1959 in Nagaur district of Rajasthan. Panchayati Raj जो थ्री टायर सिस्टम है जिसको बलवंत राय मेहता ने रिकमेंडेड किया था, उसके बेस पे ये सबसे पहले स्टार्ट हुआ था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान में इसको इनॉग्रेट किया था जवाहरलाल नेहरू ने। First agriculture university in India, G B Pant university of agriculture and technology at Pantnagar on the pattern of land grant system of USA. First agriculture university है जीबी पंत यूनिवर्सिटी, ये कब बनी थी, 1960 में। Intensive agriculture district programme I A D P, it is known as package programme. जो आई ए डी पी है इसे पैकेज प्रोग्राम के नाम से भी जाना जाता है। ये स्टार्ट हुआ था 1960-61 में। National seed corporation 1963, intensive cattle development project 1964, national demonstration programme 1965, Nilokheri project Mazdoor Manzil by S Shri S K Dey. Shri S K Dey के द्वारा नीलोखेड़ी प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था। नीलोखेड़ी प्रोजेक्ट क्या था, इसका मेन पर्पस था कि जो भी सात हज़ार पाकिस्तान, सात हज़ार लोग हैं जो पाकिस्तान से बेघर होके आए हैं उन्हें रहने के लिए जगह देना। इसमें मजदूर मंजिल में क्या गया था कि जो नई जगह बनाना नीलोखेड़ी में, लोगों को उनकी नई नई ट्रेनिंग देना एग्रीकल्चर रिलेटेड, जिससे अपना क्या कर सके, वो जीवन यापन कर सके, कुटीर उद्योग की स्थापना करना जिससे उन्हें रोजगार मिल सके, उनकी जो जीवन है वो वापस से स्टार्ट हो सके। इसके लिए नीलोखेड़ी प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था। फर्स्ट डीजी और vice president of ICAR doctor BP Pal. First director general कौन थे, बीपी पाल। ये कब बने थे, 1965 में। AICRP were started on other crops as well as in other areas of research. Other crops के लिए और अदर एरियाज में एआईसीआरपी अदर क्रॉप्स के लिए कब स्टार्ट हुआ था, 1965 में। Initiate high yielding variety programme H Y V P कब आया था, 1966 में। डायरेक्टरेट ऑफ एक्सटेंशन 1966 में स्टेब्लिश हुआ था। ग्रीन रिवॉल्यूशन कब आई थी, 1966-67 में। Farmers training and education centre कब खुला था, 1967 और 68 में। सेकेंड फर्स्ट इरिगेशन कब कमीशन कब आया था, 1901 में, और सेकेंड इरिगेशन कमीशन आया था 1969 में।
National commission on agriculture 1970, Miniket programme 1971, all India coordinate research project for dryland agriculture 1971 में ड्राईलैंड के लिए ए आई सी आर पी स्टार्ट हुआ था। Small farmers development agency 1971, marginal farmer and agriculture labour project 1971, creation of department of agriculture research and education D A R E in the ministry of agriculture कब स्टार्ट क्रिएशन क्रिएट बनी थी ये 1973 में। एग्रीकल्चर रिसर्च सर्विस स्टार्ट हुआ था 1973 में। 1 नवंबर 1973 में establishment of agriculture science recruitment board A S R B based on recommendation of G Gadkar report. G Gadkar report पे ए एस आर बी बनाया गया था। प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था 1973 में। मिनिकिट ट्रायल्स प्रोग्राम 1973 में। ड्रोट प्रोन एरिया प्रोग्राम बना था 1973-74 में। Training and visit T and V formulate by Daniel Benner and Baxter of Israel first started in canal area of Rajasthan and Chambal area in Madhya Pradesh. जो टी एन वी प्रोग्राम है वो डेनियल बेनर और बाक्स्टर के द्वारा स्टार्ट किया गया था। ये सबसे पहले केनाल एरिया ऑफ राजस्थान और चंबल एरिया ऑफ मध्य प्रदेश में स्टार्ट हुआ था। ट्रेनिंग और विजिट सिस्टम क्या है, ये इसका क्या उद्देश्य था कि किसानों को ट्रेनिंग देना, उन्हें क्या करना कि, अ, जो किसानों को नए टाइम टाइम पर क्या करना, फील्ड में विजिट कराना, उनको नई नई ट्रेनिंग सिखाना, क्या इस, इसी के लिए ट्रेनिंग और विजिट सिस्टम स्टार्ट किया गया था। Command area development authority 1974, minimum needs programme 1974, कृषि विज्ञान केंद्र जो केवीके हैं वो कब स्टार्ट हुए थे 1974 में। फर्स्ट केवीके बना था पांडिचेरी में, टीएनएयू कोयम्बटूर के अंडर, तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कोयम्बटूर के अंडर इसको स्टेब्लिश किया गया था। केवीके का जो रिकमेंडेशन है वो मोहन सिंह मेहता कमेटी के द्वारा दिया गया था। Started 20 points programme 1975, national rural employment programme 1976, Antyodaya Yojana start हुई थी 1976 में। National academy of agriculture research and management NARAM Hyderabad ये स्टेब्लिश हुआ था 1976 में। Ashok Mehta committee propose two tier Panchayati Raj system. जो टू टायर पंचायती राज सिस्टम है वो अशोक मेहता कमेटी के द्वारा प्रपोज किया गया था 1976 में, और थ्री टायर पंचायती राज किसे दिया दिया गया था बलवंत राय मेहता के द्वारा। डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम 1977-78, अप्रैल 1978 integrate rural development programme launch in financial year 1978 and extend throughout India by 1980. It is known as Poverty Eradication Program. Training for Rural Youth for Self-Employment TRYSEM 1979. जो ट्राइजेम है वो ट्रे-, अ, जो रू-, ग्रामीण युवा है, जो 18 से 35 साल के युवा हैं, उनको तकनीकी शिक्षा देने के लिए शुरू किया गया था। इसमें उद्देश्य क्या था कि लोग, वो जो युवा है उनका शारीरिक विकास करना, उनको स्वरोजगार के उपलो-, अवसर जो है वो उपलब्ध कराना, इसीलिए क्या स्टार्ट किया गया था TRYSEM. National agriculture research project जनवरी उन्नीस सौ उनासी, Started lab to land programme LLB on the occasion of golden jubilee year of ICAR. ICAR के गोल्डन जुबली ईयर पे 1979 में lab to land programme start किया गया था। लेब टू लैंड प्रोग्राम क्या है कि ये जो छोटे मार्जिनल भूमिहीन किसान हैं उनको क्या करना है कि जो भी अपने के वी के हैं, यूनिवर्सिटीज़ है, इनके द्वारा जो भी नई टेक्निक और नई मेथड्स, नई वेराइटियाँ जो भी ट्रांस, अ, बनाई जा रही है उनको किसानों तक पहुंचाना ही इसका मेन उद्देश्य था। National rural employment programme 1980, development of women and children in rural areas 1982, council of for advancement of people's action in rural technology 1982, 12 जुलाई 1982 को national bank of agriculture and rural development NABARD का एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में। नाबार्ड क्या करता है? यह इनडायरेक्ट जो, अ, अ, कर है, ऋण है, वो किसानों को पहुंचाता है। इसकी कोऑपरेटिव बैंक वगैरह के द्वारा क्या करता है? किसानों की हेल्प करता है। नेशनल एग्रीकल्चर एक्सटेंशन प्रोजेक्ट कब बना था? 1983 में। Rural landless employment guarantee programme 1983, crop insurance scheme now national agriculture insurance scheme. जो क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम है वो कब आई थी? 1985 में। अब इसका नाम क्या है? National agriculture insurance scheme. Technology mission on oil seed 1986, national watershed development programme for rainfed areas 1986, national agriculture research project phase second 1986, special food product programme 1988, Jawahar Rozgar Yojana. जो जवाहर रोजगार योजना है वो कब आई थी? 1989 में। इसको N R E P and R L E G P को मिक्स करके बनाया गया था। 1989 integrate watershed development programme. महिला समृद्धि योजना कब आई थी? 1994 में। ICAR institutional village linkage programme IVLP 1995। Establishment of national gene bank at New Delhi 1996। 1996 में नेशनल जीन बैंक को एस्टेब्लिश किया गया था कहाँ पर? न्यू दिल्ली में। ICAR national agriculture technological project funded by world bank. जो एन ए टी पी है उसको आईसीआर के द्वारा स्टार्ट किया गया था 1998 में। इसको फंड दिया जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम 1998 में आई थी। जवाहर ग्राम समृद्धि योजना आई थी 1999 में। जो जवाहर ग्राम समृद्धि योजना है इसको S, I R D P, TRYSEM, D W S C R A, सित्रा, जी के वाई और एम डब्ल्यू एस को मर्ज करके बनाया गया था। इसका रीनेम कर दिया गया है अब नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन 2011 से। इंदिरा आवास योजना आई थी 1999 से 2000 के बीच में। नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम रबी 99 में। अंत्योदय अन्न योजना दिसंबर 2000 में। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना आई थी दिसंबर 2000 में। 2001 में संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना आई थी। अप्रैल 2004 में चार scheme OPP, OPDP, NPDP and AMDP को मर्ज करके centrally sponsored integrate scheme of oil seed, pulses, oil palm and maize ISOPOM बनाई गई थी। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। ये इम्प्लीमेंट हुई थी 1 अप्रैल 2004 को। 2014-15 में इसको आइसोपॉम को new scheme national mission on oil seed and oil palm में मर्ज कर दिया गया था।
National food for work programme 2004, inauguration of national agriculture science complex at New Delhi 2004, marine fishing policy 2004, national commission on farmer constitute on November 18 2004 under the chairmanship of professor M S Swaminathan. M S Swaminathan इसके चेयरमैन थे। इसको स्टार्ट कब हुआ था? नेशनल कमीशन ऑन फार्मर्स 2004 में। नेशनल horticulture मिशन कब आया था? मई 2005 में स्टार्ट हुआ था। Bharat Nirman is an Indian business plan for creating and augmenting basic rural infrastructure including irrigation, project on irrigation roads, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, Indira Awas Yojana, water supply and electricity supply 2005 और 6 में। ICAR launch national agriculture innovation project NAIP 2006 में आईसीआर ने इसको लॉन्च किया था। इसको फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme MNREGA, MNREGA कब स्टार्ट हुई थी? 2006 में। मनरेगा का क्या मेन उद्देश्य क्या था कि जो भी गरीब लोग हैं उनको क्या करना, मिनिमम 100 दिन का रोजगार उपलब्ध कराना। नेशनल रेनफेड एरिया अथॉरिटी 2006, नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन अगस्त 2007, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना अगस्त 2007। अप्रैल 2000 में जो नेशनल horticulture मिशन है उसको मर्ज करके new programme mission for integrate development of horticulture start किया गया था। Indian council of agriculture research 1926 establishment Royal Commission on Agriculture headed by Lord Linlithgow recommended setting up Imperial Council of Agriculture Research to promote, guide and coordinate agriculture research throughout the India. जो रॉयल कमीशन एग्रीकल्चर एस्टेब्लिश हुआ था 1926 में, इसको हेड किया गया था लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा। इसके रिकमेंडेड पर आईसीआर को एस्टेब्लिश किया गया था। उसका उद्देश्य क्या था कि जो एग्रीकल्चर है उसको प्रमोट करना, गाइड करना पूरे इंडिया में। Royal commission on agriculture submit its report. दो साल बाद इन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट की थी 1928 में। ICAR was set up on 16 July 1929 as registered society under the Societies Registration Act 1860 on the recommendation of Royal Commission on Agriculture. ICAR को रॉयल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर के रिकमेंडेशन पर 16 जुलाई 1929 को एस्टेब्लिश किया गया था। ये किस सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के अंदर रजिस्टर्ड है। मार्च 1946 under the presidency of Joginder Singh it was decided to change the Imperial into Indian and now it is called Indian Council of Agriculture Research. मार्च 1946 में जोगेंद्र सिंह की प्रेसिडेंसी में इसका नेम इंपीरियल से इंडियन कर दिया गया। अब इसका नाम क्या है? Indian council of agriculture research ICAR। 1965 में फर्स्ट डीजी बने थे आईसीआर के doctor BP Pal. 1966 ICAR was made a fully autonomous organization on the recommendation of Agriculture Review Team. Agriculture review team के रिकमेंडेशन पर आईसीआर को ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन बना दिया गया था 1966 में। Gajendragadkar committee was constituted to review the recruitment and personnel policy of ICAR and its institute submitted its report in 1973.
Department of agriculture research and education work created in ministry of food and agriculture. जो डी ए आर ई वो कब बना था? 1973 में। Agriculture research A R S start हुआ था 1973 में और agriculture scientist recruitment board start हुआ था 1973 में। प्रेसिडेंट ऑफ आईसीआर, जो आईसीआर के प्रेसिडेंट होते हैं वो कौन होते हैं? यूनियन मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर। और जो आईसीआर के डीजी होते हैं वही DARE department of agriculture research and education के सेक्रेटरी होते हैं। ये कब स्टेब्लिश हुआ था? 1973 में। आईसीआर के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे Khan Bahadur sir Mohammad Habibullah. Indian agriculture research institute I A R I, I A R I की हम बात करें तो आई ए आर आई कब स्टेब्लिश हुआ था? 1905 को। Agriculture research institute was establish at Pusa Bihar under the vicariously of Lord Curzon. Earlier in it was in West Bengal. Help of sum of rupees 9 lakh was donate by an American Phillips of USA. जो आई ए आर आई है वो इस्टेब्लिश हुआ था लॉर्ड कर्जन की विक्योरिटी में 1905 में। इसका रीनेम हुआ था इंपीरियल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट 1911 में। Institute started offering diploma of association 1923। Major earthquake and flood damage the building in Pusa Bihar. 1934 के टाइम पे क्या है, यहाँ पे एक अर्थक्वेक, भूकंप और बाढ़ आई थी, जिसकी वजह से क्या है कि ये जो बिल्डिंग है आई ए आर आई की वो पूरी तरह से डैमेज हो गई थी। तो 1936 में आई ए आर आई की जो बिल्डिंग है उसको पूसा रोड न्यू दिल्ली में शिफ्ट कर दिया गया। First Indian director of I A R I B Viswanathan कब बने थे? 1936 में। The diploma of associateship was recognized equivalent to MSc degree 1946. Name has been changed from Imperial Agriculture Research Institute to Indian Agriculture Research Institute. आज़ादी के बाद इसका नाम इंपीरियल से इंडियन कर दिया गया। अब इसका नाम क्या है? Indian agriculture research institute. Recognized as deemed university under UGC Act 1956, PG school was established. Deemed university कब बना के दिया गया था? आईसीआर को 1958 में। Thank you for watching. Like and subscribe.